Hello friends, welcome back to Nidhi's kitchen. आप सबको परफेक्ट खाना सिखाना मेरा मिशन है। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं संतरा, यानी कि जो नारंगी होती है उसका जूस कैसे बनाते हैं, वो भी बिना जूसर के और घर पर किस तरीके से सिंपल से हम ऑरेंज का जूस बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने ऑरेंज ली है, इनको हम अच्छे से छील लेंगे। ये देखिए, ऑरेंज का छिलका मैंने निकाल लिया है और हम इसको अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से ऑरेंज का छिलका निकालकर सभी को आप अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए। बिना, बिना नारंगी के बीज निकाले जूस कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स, वो आज मैं आपको बताऊंगी। ये देखिए, सभी नारंगी को मैंने अच्छे से छील लिया, छील लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सर जार। मिक्सर जार तो सभी के घर में अवेलेबल होता है। मिक्सर जार में हम डालेंगे हमारी नारंगी। इसमें हम ऐड करेंगे हाफ ग्लास पानी, पानी और हाँ, इसमें हम ऐड करेंगे दो टेबल स्पून चीनी और हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर देंगे काला नमक। काला नमक डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ग्राइंड करने का तरीका आपको ध्यान रखना है। आपको 30 सेकंड के लिए इसे ग्राइंड करना है। आपको एक बार मिक्सर चलाना है, फिर बंद करना है, चलाना है, बंद करना है। इस तरीके से आपको ग्राइंड करना है। ये देखिए, हमारा जूस बनकर रेडी हो गया है। हम इसे एक स्टेनर लेंगे और उसे छान लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम छान लेंगे। मैं आपको बता रही हूँ, ये हाथ में लेकर एक भी बीज हमारा पीसा नहीं है, सारे बीज पूरे के पूरे ही हमारे जूस में हैं। इसे हम इस तरीके से पीसेंगे तो एक भी बीज आपका नहीं पीसेगा और आपका जूस भी कड़ा नहीं होगा। बहुत ही सिंपल और यूनिक ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स। इस तरीके से अगर आप जूस बनाएंगे तो बहुत ही स्पेशल जूस आपका बनकर रेडी होगा। और नवरात्रि भी आने वाली है, अगर आप इस जूस को बनाकर पिएंगे तो आपको बहुत ही हेल्दी और बहुत ही अच्छा फील होगा। तो इस तरीके से मैं इसे अच्छे से छान लूँगी। पूरा जूस हम बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, बाउल में मैंने पूरा जूस निकाल लिया है। अब हम इसे ग्लास में सर्व करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फटाफट से हो गया ना हमारा ऑरेंज का जूस रेडी। ये देखिए, दो ग्लास मेरे भर गए, उसके बाद भी हमारा जूस बचा है। और देखिए हमारा जूस बनकर रेडी है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे जूस की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर जो नए हैं उसे सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि सब्सक्राइब करने से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। Thanks for watching dear friends, मिलते हैं अगले वीडियो में।